नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार Breaking news अपडेट्स के रूप में। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। पंद्रह लाख का बीमा, महिलाओं को ढाई हजार रुपए, झारखंड में इंडिया ब्लॉक ने कर दिया सात गारंटियों का ऐलान। जी हां दोस्तों, झारखंड चुनाव में कुछ ही दिन बचे हैं, ऐसे में सभी राजनीतिक पार्टियां लोगों को लुभाने में जुटी हुई है। इसी क्रम में अब बीजेपी के बाद इंडिया ब्लॉक ने भी अपनी चुनावी गारंटी की घोषणा कर दी है। दरअसल दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राज्य के मुख्यमंत्री और जेएमएम अध्यक्ष हेमंत सोरेन समेत इंडिया ब्लॉक के नेताओं ने अपना घोषणा पत्र जारी किया, जिसमें सात गारंटी दी गई है। इनमें महिलाओं को ढाई हजार रुपए, गरीब परिवारों के लिए साढ़े चार सौ रुपए में gas सिलेंडर और सात किलो राशन आदि शामिल है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। खड़गे का योगी आदित्यनाथ को जवाब, कहा बांटने वाले भी यही। यूपी सीएम ने कहा था जब भी बटे हैं बेरहमी से कटे हैं, जातियों में नहीं बटना है। जी हां दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने मंगलवार को यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ के जब भी बटे हैं बेरहमी से कटे हैं बयान पर कहा कि बांटने वाले भी यही लोग हैं। खड़गे ने कहा कि ये बीजेपी आरएसएस का एजेंडा है, जब तक आप उनका एजेंडा नहीं तोड़ेंगे वो आपका शोषण करते रहेंगे। झारखंड में कोडरमा की चुनावी सभा में योगी ने कहा कि देश का इतिहास गवाह है कि जब भी बटे हैं निर्ममता से कटे हैं। दरअसल योगी ने 26 अगस्त को आगरा की एक सभा में कहा था कि राष्ट्र से बढ़कर कुछ नहीं, राष्ट्र तभी सशक्त होगा जब हम एक होंगे। बांग्लादेश में देख रहे हैं ना, वो गलतियां यहां नहीं होनी चाहिए, बटेंगे तो कटेंगे। वैसे दोस्तों, सीएम योगी आदित्यनाथ के इस बयान पर आपके क्या विचार है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए जान लेते हैं अगली खबर। सीजीआई बोले, ए अर्बन से जेड जुबैर तक को जमानत दी, यही मेरी फिलोसफी है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता का मतलब सरकार के खिलाफ फैसला सुनाना नहीं होता। जी हां दोस्तों, chief justice of India CJI DY Chandrachud ने कहा कि किसी मामले का अच्छा या बुरा जैसा मीडिया में दिखाया जाता है उससे काफी अलग हो सकता है। मैंने ए से लेकर जेड यानी कि अर्नब गोस्वामी से लेकर जुबैर तक को जमानत दी है, यही मेरी फिलोसफी है। जमानत नियम है और जेल अपवाद है, इस सिद्धांत का मुख्य रूप से पालन किया जाना चाहिए। दरअसल दोस्तों, मुख्य न्यायाधीश ने सोमवार को इंडियन एक्सप्रेस के इवेंट में कहा कि न्यायपालिका की स्वतंत्रता का मतलब हमेशा सरकार के खिलाफ फैसला सुनाना नहीं होता है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। दिल्ली में एक हजार आर्टिफिशियल घाट बनवा रही है सरकार, सीएम आतिशी बोली छठ सभी दिल्ली वासियों का त्योहार है। जी हां दोस्तों, दिल्ली की मुख्यमंत्री आतिशी ने मंगलवार को छठ महापर्व को लेकर दिल्ली सरकार की ओर से किए गए इंतजाम की जानकारी दी है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि दिल्ली सरकार छठ महापर्व के लिए पूरी दिल्ली में एक हजार छठ घाटों का निर्माण करवा रही है, ताकि किसी को भी पूजा के लिए अपने घर से एक से दो किलोमीटर की दूरी से ज्यादा दूर न जाना पड़े। आतिशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की शुरुआत छठ की शुभकामनाएं देते हुए की। उन्होंने कहा कि पूर्वांचल के हमारे भाइयों के लिए छठ का त्योहार साल का सबसे महत्वपूर्ण त्योहार होता है। एक समय था जब हमारे भाइयों और बहनों को छठ का त्योहार मनाने के लिए ट्रेनों और बसों में भर भर कर अपने गांव जाना पड़ता था। पिछले दस साल में जब से दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी है, दिल्ली में छठ का महापर्व बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर।
थाईलैंड ने अनिश्चित काल के लिए बढ़ा दी visa free entry. Indian travellers बिना वीजा थाईलैंड घूम सकेंगे, 30 दिनों के लिए एंट्री मिलेगी। जी हां दोस्तों, थाईलैंड ने भारतीय नागरिकों के लिए अपनी वीजा फ्री पॉलिसी के अनिश्चितकालीन विस्तार की घोषणा कर दी है। यह योजना 11 नवंबर 2024 को खत्म होने वाली थी। दरअसल दोस्तों, इस पॉलिसी के तहत इंडियन विजिटर्स थाईलैंड में 30 दिनों तक वीजा फ्री रह सकते हैं। वीजा फ्री एंट्री से ट्रेवलर्स के लिए एंट्री प्रोसेस सरल बनती है, जिससे उस देश में ट्रेवलर्स बढ़ते हैं। ट्रेवलर्स के बढ़ने से डाइनिंग, टूर्स और लोकल ट्रांसपोर्टेशन जैसी टूरिज्म लिमिटेड सर्विसेज की डिमांड बढ़ती है। इससे देश की इकोनॉमी को बूस्ट मिलता है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। कनाडा में मंदिर पर हमला, पुलिस अधिकारी हुआ सस्पेंड, खालिस्तानी झंडा लहराया था, तीन लोगों पर केस दर्ज, भारत ने कहा था ट्रूडो सरकार एक्शन ले। जी हां दोस्तों, कनाडा के ब्रैम्पटन में हिंदू सभा मंदिर के बाहर खालिस्तानी समर्थकों के प्रदर्शन में शामिल होने वाले एक पुलिस अधिकारी को सस्पेंड कर दिया गया। सीबीएस न्यूज के मुताबिक हरिंदर सोही नाम का व्यक्ति पील रीजनल पुलिस टीम में अधिकारी के पद पर तैनात है। वह रविवार को मंदिर के बाहर खालिस्तानी झंडा लहराता नजर आया था। पील पुलिस के मीडिया ऑफिसर रिचर्ड चीन ने बताया कि पुलिस को मंदिर के बाहर हिंसा से जुड़े फुटेज मिले हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। इसमें पुलिस अधिकारी प्रदर्शन में शामिल नजर आ रहे हैं। मामले की जांच की जा रही है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। सलमान खान को लॉरेंस के नाम से फिर मिली धमकी, कहा जिंदा रहना है तो विश्नोई मंदिर जाकर माफी मांगो या पांच करोड़ रुपए दो। जी हां दोस्तों, बॉलीवुड अभिनेता सलमान खान को एक बार फिर लॉरेंस के नाम से धमकी मिली है। मुंबई कंट्रोल रूम में आए मैसेज में कहा गया कि अगर सलमान खान काले हिरण का शिकार करने पर विश्नोई समाज के मंदिर जाकर माफी नहीं मांगते हैं या फिर पांच करोड़ रुपए नहीं चुकाते हैं तो उनकी जान जा सकती है। हालांकि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक धमकी देने वाले आरोपी को पुलिस ने कर्नाटका से गिरफ्तार कर लिया है। उसका नाम विक्रम है। मामले की जांच के लिए पुलिस आरोपी को मुंबई लेकर आ रही है। दरअसल दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, जब से बाबा सिद्दीकी मर्डर केस में लॉरेंस बिश्नोई का हाथ होने की बात सामने आई है, जब से लगातार सलमान खान को भी धमकियां मिल रही है। हालांकि अधिकतर धमकियां झूठी ही साबित हो रही है। चलिए जान लेते हैं अगली खबर। शरद पवार का चुनावी राजनीति से संन्यास का संकेत, बोले कहीं तो रुकना पड़ेगा, अब चुनाव नहीं लड़ूंगा, नए लोगों को चुनकर आगे आना चाहिए। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव की वोटिंग से पहले एनसीपी के संस्थापक शरद पवार ने चुनावी राजनीति से संन्यास के संकेत दिए हैं। शरद पवार ने कहा है कि अब वे चुनाव नहीं लड़ेंगे, हालांकि पार्टी गठबंधन का काम देखते रहेंगे, यानी कि एनसीपी चीफ के पद पर काम करते रहेंगे। चौरासी साल के शरद पवार ने बारामती में मंगलवार को कहा कि कहीं तो रुकना ही पड़ेगा, मुझे अब चुनाव नहीं लड़ना है, अब नए लोगों को आगे आना चाहिए। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। दिल्ली में सर्दियों में होने वाले प्रदूषण के लिए लोकल फैक्टर्स है जिम्मेदार, आईआईटी की रिसर्च में हुआ खुलासा। जी हां दोस्तों, आईआईटी दिल्ली की रिसर्च में पता चला है कि राष्ट्रीय राजधानी में सर्दियों में होने वाले प्रदूषण के लिए लोकल फैक्टर्स जिम्मेदार हैं, तो वहीं जून और अक्टूबर में होने वाले प्रदूषण बाहर के स्रोतों से होते हैं। रिसर्च में यह भी खुलासा हुआ है कि प्रदूषण बढ़ने की स्थिति में ग्रेप के नियमों का उल्लंघन होता है। ये रिसर्च आईआईटी दिल्ली के वायुमंडलीय विज्ञान अध्ययन केंद्र ने की है और इसका रिसर्च पेपर नीदरलैंड के एल्सेवियर जर्नल में पब्लिश हो चुका है। दोस्तों, खास बात यह है कि दिल्ली के प्रदूषण को दूरगामी रूप से खत्म करने के लिए पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और यूपी, बिहार में भी ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान्स के तहत पाबंदियों की पेशकश की गई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। प्रधानमंत्री मोदी ने देशवासियों को दी नहाए खाए की शुभकामनाएँ, हमेशा की तरह छठ व्रतियों का अभिनंदन किया। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने देशवासियों को चार दिवसीय महापर्व छठ पूजा के पहले दिन नहाए खाए की शुभकामनाएँ दी। उन्होंने विशेष रूप से सभी छठ व्रतियों का अभिनंदन और अनुष्ठान की सफलता की कामना की। प्रधानमंत्री मोदी ने इससे पहले देश और दुनिया में छठ पूजा से जुड़े गीतों की आवाज बन चुकी शारदा सिन्हा के हेल्थ अपडेट के बारे में भी फोन पर जानकारी ली। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। उद्धव ठाकरे का बड़ा बयान, उनका नारा है बटेंगे तो कटेंगे, लेकिन हम नहीं बटेंगे और नहीं कटेंगे। जी हाँ दोस्तों, महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के मद्देनजर प्रचार अभियान तेजी से जारी है। कोल्हापुर में एक रैली के मंच से शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे ने बीजेपी पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि मैं प्रधानमंत्री मोदी, गृह मंत्री अमित शाह से पंद्रह दिन महाराष्ट्र में रहने का अनुरोध करता हूं। वो पंद्रह दिन बाद अपनी हार देखें। उनका नारा है बटेंगे तो कटेंगे, लेकिन हम इसे टूटने नहीं देंगे और इसे लूटने भी नहीं देंगे। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। परमिशन मिलने पर फ्लाइट में इस्तेमाल कर सकेंगे वाईफाई। इंडियन एयर स्पेस में 3000 मीटर की ऊंचाई पर पहुँचने के बाद मिलेगी यह सुविधा। जी हां दोस्तों, सरकार ने सोमवार को कहा कि फ्लाइट में पैसेंजर्स वाईफाई के माध्यम से इंटरनेट सर्विस का इस्तेमाल तभी कर पाएँगे जब विमान इंडियन एयर स्पेस में 3000 मीटर की ऊंचाई पर पहुँचने के बाद उसमें इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस इस्तेमाल की अनुमति दी जाएगी। सरकार की ओर से यह स्पष्टीकरण नए flight and maritime connectivity amendment rules 2024 के तहत आया है। इससे पहले 2018 में यह अनिवार्य किया गया था कि विमान में मोबाइल कम्युनिकेशन सर्विस तभी शुरू की जा सकती है जब विमान स्थलीय मोबाइल नेटवर्क के साथ हस्तक्षेप से बचने के लिए 3000 मीटर की न्यूनतम ऊंचाई पर पहुँच जाए। अब नए नियम के अनुसार इस ऊंचाई पर पहुँचने के बाद भी वाईफाई के माध्यम से इंटरनेट सर्विस तभी उपलब्ध कराई जाएगी जब इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसों के इस्तेमाल की अनुमति होगी। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। मालदीव ने पाकिस्तान से अपने हाई कमिश्नर को वापस बुलाया। बिना इजाजत तालिबानी डिप्लोमेट से मुलाकात की थी। विदेश मंत्रालय बोला उन पर कार्यवाही होगी। जी हाँ दोस्तों, मालदीव ने पाकिस्तान में मौजूद अपने हाई कमिश्नर मोहम्मद तोहा को वापस बुलाने का फैसला किया है। दरअसल दोस्तों, तोहा ने एक नवंबर को इस्लामाबाद में तालिबान के डिप्लोमेट सरदार अहमद शाकिब से मुलाकात की थी। इस दौरान दोनों नेताओं के बीच अफगानिस्तान मालदीव के रिश्तों पर चर्चा हुई। मालदीव के विदेश मंत्रालय ने बताया कि उन्होंने अपने हाई कमिश्नर को इस बैठक की इजाजत नहीं दी थी। इसी वजह से सरकार ने उसे वापस बुलाने का फैसला किया है। उधर दोस्तों, न्यूज एजेंसी एएफपी के मुताबिक इस्लामाबाद में मौजूद मालदीवीय मिशन की वेबसाइट से भी तोहा का नाम हटा दिया गया है। मालदीव की लोकल मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तोहा को इस साल जुलाई में पाकिस्तान में बतौर हाई कमिश्नर भेजा गया था। मालदीव की सरकार ने तोहा के खिलाफ कार्यवाही करने की बात भी कही है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। दाम बढ़ाने की तैयारी में है एमएफसीजी कंपनियाँ। कॉफी, कोको, साबुन, तेल, शैम्पू जैसे सामान हो जाएँगे महँगे।
जी हां दोस्तों, जल्द ही देश के एमएफसीजी सेक्टर की प्रमुख कंपनियों की तरफ से ऐसी जानकारी सामने आने वाली है जो कि चिंता का सबब हो सकती है। दरअसल दोस्तों, एमएफसीजी यानी कि fast moving consumer goods products, जैसे कि घर के साबुन, शैम्पू, तेल, कॉफी, चॉकलेट या घर के अन्य सामान जैसे कि दालें, चावल, मसाले आदि भी इसी श्रेणी में आते हैं। अगर हम आपसे कहें कि निकट भविष्य में एमएफसीजी प्रोडक्ट्स के दाम बढ़ने वाले हैं तो जाहिर सी बात है कि आपके घर का बजट महंगा हो सकता है। जी हां दोस्तों, देश की एमएफसीजी सेक्टर की बड़ी कंपनियों जैसे कि HUL, Godrej consumer product limited, Dabur, CGPL, Nestle वगैरह ने आने वाले समय में अपने प्रोडक्ट्स के दाम बढ़ाने का संकेत दे दिया है। इसके पीछे उन्होंने वजह बताई कि शहरी इलाकों में इस समय मांग कम आ रही है, जिसके चलते उनकी बिक्री घटी और मुनाफे एवं मार्जिन पर असर देखा जा रहा है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दीजिए, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही है या नहीं। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। दिन के निचले स्तर से ग्यारह सौ अस्सी अंक संभला बाजार, सेंसेक्स छह सौ चौरानवे अंक की तेजी के साथ उन्यासी हजार चार सौ छिहत्तर पर बंद हुआ। निफ्टी भी तीन सौ इकहत्तर अंक की रिकवरी के साथ बंद हुआ। जी हां दोस्तों, सेंसेक्स आज दिन के निचले स्तर अठहत्तर हजार दो सौ छियानवे से ग्यारह सौ अस्सी अंक संभला। दिन के कारोबार के बाद यह छह सौ चौरानवे अंकों की तेजी के साथ उन्यासी हजार चार सौ छिहत्तर के स्तर पर बंद हुआ। वहीं दोस्तों निफ्टी भी दिन के निचले स्तर तेईस हजार आठ सौ बयालीस से तीन सौ इकहत्तर अंक संभला और यह दो सौ सत्रह अंक की तेजी के साथ चौबीस हजार दो सौ तेरह के स्तर पर बंद हुआ। दोस्तों बात करें आज निफ्टी फिफ्टी के टॉप गेनर और टॉप लूजर स्टॉक्स की, तो दोस्तों आज के मार्केट में निफ्टी फिफ्टी के टॉप गेनर में टॉप गेनर शेयरों में जेएसडब्ल्यू, टाटा स्टील और हिंडाल्को रहे, जबकि निफ्टी फिफ्टी के टॉप लूजर्स में ट्रेंट, अडानी पोर्ट्स और एशियन पेंट्स रहे। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। आज सोने में तेजी और चांदी में आई गिरावट। सोना अड़तालीस रुपए बढ़कर अठहत्तर हजार पांच सौ छियासठ का हुआ। चांदी दो सौ इक्कीस रुपए सस्ती होकर चौरानवे हजार दो सौ इकसठ रुपए प्रति किलोग्राम पर। जी हां दोस्तों, सोने की कीमतों में तेजी और चांदी के दाम में आज गिरावट देखने को मिली। आज 10 ग्राम 24 कैरेट सोने की कीमत अड़तालीस रुपए बढ़कर अठहत्तर हजार पांच सौ छियासठ रुपए पर आ गई है। एक दिन पहले इसकी कीमत अठहत्तर हजार पांच सौ अठारह थी। वहीं दूसरी ओर चांदी की बात करें तो चांदी की कीमत में दो सौ इक्कीस रुपए की गिरावट रही और यह चौरानवे हजार दो सौ इकसठ रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, सरकारें सभी प्राइवेट प्रॉपर्टीज पर कब्जा नहीं कर सकती, हर निजी संपत्ति भौतिक संसाधन नहीं। 45 साल पहले दिया अपना ही फैसला पलटा। जी हां दोस्तों, क्या सरकार आम लोगों की भलाई के लिए निजी संपत्तियों का संविधान के अनुच्छेद उनचालीस बी के तहत अधिग्रहण कर सकती है? इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट की नौ जजों की बेंच ने मंगलवार को उन्नीस में दिया गया अपना ही फैसला पलट दिया है। दरअसल दोस्तों, सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता में नौ जजों की बेंच ने सात दो के बहुमत से फैसला सुनाया। अदालत ने कहा कि हर निजी संपत्ति को सामुदायिक संपत्ति नहीं कह सकते। कुछ खास संसाधनों को ही सरकार सामुदायिक संसाधन मानकर इनका इस्तेमाल आम लोगों के हित में कर सकती है। बेंच ने उन्नीस सौ अठहत्तर में दिए जस्टिस कृष्ण अय्यर के उस फैसले को खारिज कर दिया, जिसमें कहा गया था कि सभी निजी संपत्तियों पर राज्य सरकारें कब्जा कर सकती है। सीजेआई बोले कि पुराना फैसला विशेष आर्थिक सामाजिक विचारधारा से प्रेरित था। हालाँकि राज्य सरकारें उन संसाधनों पर दावा कर सकती हैं जो भौतिक हैं और सार्वजनिक भलाई के लिए समुदाय द्वारा रखे जाते हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। पाकिस्तानी आर्मी चीफ का कार्यकाल बढ़ा, तीन नहीं अब पांच साल का होगा दावा, फौज को लुभाने के लिए शहबाज सरकार का फैसला। जी दोस्तों, पाकिस्तान में आर्मी चीफ के कार्यकाल को अब तीन साल से बढ़ाकर पांच साल कर दिया गया है। पाकिस्तान की सरकार ने सोमवार को कानून में यह संशोधन किया। इसी के साथ मौजूदा army chief general Asim Munir भी अब दो हज़ार सत्ताईस तक पद पर कायम रहेंगे। पहले उनका कार्यकाल दो हज़ार पच्चीस में खत्म होने वाला था। वहीं दोस्तों, आपको बता दें, आर्मी चीफ के अलावा पाकिस्तानी सेना ने सेना के दूसरे सीनियर कमांडरों का कार्यकाल भी बढ़ा दिया गया है। रक्षा मंत्री ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने पाकिस्तान आर्मी एक्ट उन्नीस सौ बावन में संशोधन का प्रस्ताव रखा था। इसे सदन के अध्यक्ष अयाज सादिक ने पारित कर दिया। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। ओलंपिक 2036 की मेजबानी के लिए भारतीय दावेदारी पेश, मंजूरी मिली तो अहमदाबाद में होंगे गेम्स। पहले दो एशियन, एक कॉमनवेल्थ गेम्स होस्ट किए हैं। जी हां दोस्तों, भारत ने ओलंपिक गेम्स 2036 की मेजबानी हासिल करने के लिए दावेदारी पेश कर दी है। इसके तहत इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन आईओए ने इंटरनेशनल ओलंपिक काउंसिल आईओसी को लेटर लिखा है। केंद्रीय खेल मंत्रालय में मौजूद दैनिक भास्कर के सूत्रों ने पुष्टि की है कि भारत सरकार ने एक अक्टूबर को लेटर ऑफ इवेंट के जरिए आईओसी के आईओसी से गेम्स का आयोजन कराने की इच्छा जाहिर की है। यदि भारत ओलंपिक गेम्स की मेजबानी हासिल कर लेता है तो यह पहला मौका होगा जब यहां ओलंपिक गेम्स का आयोजन होगा। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। विदेश मंत्री एस जयशंकर बोले, चीन से डिसएंगेजमेंट चैप्टर हुआ खत्म, अब दोनों देशों के विदेश मंत्रियों और एनएसए की बैठक होगी। 21 अक्टूबर को समझौते के बाद एलएसी से सेनाएं हटाई थी। जी हां दोस्तों, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने मंगलवार को बताया कि चीन के साथ डिसएंगेजमेंट चैप्टर अब खत्म हो गया है। दोनों देशों की सेनाएं एलएसी से लगे डेमसोंग और डेमचोंग के विवादित क्षेत्र से अपनी वापसी का काम पूरा कर चुकी है। अब मामला काफी आगे बढ़ चुका है। एस जयशंकर कैनबरा में ऑस्ट्रेलियाई विदेश मंत्री पैनी वोंग के साथ ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल रहे थे। जयशंकर ने कहा कि डिसएंगेजमेंट पूरा होने के बाद अब दोनों देशों का फोकस डी एक्सेलरेशन पर होगा। इसके लिए विदेश मंत्रियों और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की जल्द ही बैठक होगी। जयशंकर ने किसी तारीख का जिक्र हालांकि नहीं किया है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। मेडिकल रिपोर्ट में मुक्केबाज ईमान खलीफ की खुली पोल, हरभजन सिंह हुए आग बबूला, गोल्ड छीनने की मांग की। जी हां दोस्तों, ओलंपिक्स 2024 में मुक्केबाजी में जमकर बवाल देखने को मिला था। अल्जीरिया के मुक्केबाज ईमान खलीफ ने महिलाओं की छियासठ केजी श्रेणी में गोल्ड जीता तो खूब बवाल उठे। कई लोगों ने उन्हें पुरुष बताया था।
लेकिन अब यह बात साबित हो चुकी है कि अब ईमान खलीफ की मेडिकल रिपोर्ट में उनके पुरुष होने की पुष्टि हो चुकी है। हरभजन सिंह ने इसे लेकर काफी नाराजगी जताई और उनसे गोल्ड मेडल वापस लेने की भी मांग रख दी है। दरअसल दोस्तों, एक मेडिकल रिपोर्ट लीक हुई है जिसे फ्रांसीसी पत्रकार जाफर एत ओदिया ने सुरक्षित किया है। अल्जीरियन मुक्केबाज के आंतरिक अंडकोश और एक्स वाई गुणसूत्र हैं जो उनके पुरुष होने की पुष्टि करते हैं। रिपोर्ट्स के अनुसार यह स्थिति फाइव अल्फा रिडक्ट अपर्याप्तता नामक विकार का संकेत देती है। इतना ही नहीं, रिपोर्ट में ईमान में आंतरिक अंडकोश और गर्भाशय की कमी के लक्षण पाए गए हैं। वहीं एमआरआई में ईमान के माइक्रोपेनिस की मौजूदगी भी सामने आई है। इसके बाद दोस्तों, क्रिकेटर हरभजन सिंह ने नाराजगी व्यक्त करते हुए सोशल मीडिया पर ओलंपिक्स को टैग किया और खलीफ से मेडल वापस लेने की भी मांग रख दी है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। सत्रह लाख मदरसा स्टूडेंट सरकारी स्कूल नहीं भेजे जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने यूपी मदरसा एक्ट बरकरार रखा, लेकिन पीजी रिसर्च सिलेबस तय करने पर रोक। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने UP board of Madrasa education act की वैधता बरकरार रखी है, यानी कि उत्तर प्रदेश में मदरसे चलते रहेंगे और सोलह हजार मदरसों में पढ़ने वाले सत्रह लाख स्टूडेंट सरकारी स्कूल नहीं भेजे जाएंगे। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने UP board of Madrasa education act की वैधता बरकरार रखी है, यानी कि उत्तर प्रदेश में मदरसे चलते रहेंगे और सोलह हजार मदरसों में पढ़ने वाले सत्रह लाख स्टूडेंट सरकारी स्कूल नहीं भेजे जाएंगे। मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश सुनाते वक्त इलाहाबाद हाईकोर्ट का वह फैसला खारिज कर दिया जिसमें मदरसा एक्ट को असंवैधानिक बताया गया था। दरअसल दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि यूपी मदरसा एक्ट के सभी प्रावधान मूल अधिकार या संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर का उल्लंघन नहीं करते हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने मदरसा एक्ट के उस प्रावधान पर रोक लगा दी है जिसमें मदरसों को पीजी और रिसर्च का सिलेबस तय करने का अधिकार था, यानी कि अब मदरसा बोर्ड हायर एजुकेशन का सिलेबस और किताबें तय नहीं कर पाएंगे। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। भारत की हार पर भड़के मोहम्मद कैफ, कहा न्यूजीलैंड के एजाज जैसे स्पिनर लोकल क्लब में मिल जाएंगे, हमारे बैटर्स उन्हें भी नहीं खेल पाए। जी हां दोस्तों, पूर्व भारतीय क्रिकेटर मोहम्मद कैफ ने भारतीय बैटर्स की आलोचना की है। तियालीस साल के पूर्व क्रिकेटर ने न्यूजीलैंड के खिलाफ ऐतिहासिक क्लीन स्वीप झेलने के बाद कहा कि हमारे बल्लेबाज न्यूजीलैंड के एवरेज स्पिनर्स को नहीं खेल सके। कैफ ने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा कि एजाज पटेल जैसे स्पिनर्स दिल्ली के हर लोकल क्लब में मिल जाएंगे, जबकि Glenn Phillips part part time spinner है। कैफ ने सोमवार रात सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक वीडियो पोस्ट किया जिसमें वे कह रहे हैं कि एजाज पटेल दो शॉर्ट बॉल फेंकते हैं, दो फुल टॉस फेंकते हैं और दो लेंथ बॉल फेंकते हैं। इन बॉलों पर हमारे बल्लेबाज आउट हो गए। टीम इंडिया को न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैचों की टेस्ट सीरीज में तीन जीरो की हार झेलनी पड़ी है। इस सीरीज में भारतीय बल्लेबाज कीवियों की औसत स्पिन गेंदबाजी के सामने संघर्ष करते देखे गए हैं। ऋषभ पंत के अलावा अन्य भारतीय बल्लेबाज दो सौ से ज्यादा रन नहीं बना सके।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। रेलवे में ग्रुप डी के पदों पर निकल गई है भर्ती, बारहवीं पास को मौका, रिटर्न एग्जाम से सिलेक्शन होगा। जी हां दोस्तों, आरआरसी प्रयागराज के अकाउंट्स और गाइड्स कोटे के अंतर्गत ग्रुप डी के पदों पर भर्ती निकाली गई है। उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट www.rrcpryj.org पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें, मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं या इसके समकक्ष 50 प्रतिशत अंकों के साथ पास किया हुआ व्यक्ति इसके लिए क्वालिफाई कर सकता है, यानी कि फॉर्म भर सकता है। ग्रेजुएशन या पीएचडी डिग्री रखने वाले उम्मीदवारों के लिए 50 प्रतिशत अंकों की अनिवार्यता नहीं है। दोस्तों आयु सीमा की बात करें तो न्यूनतम 18 वर्ष है और अधिकतम 30 साल और कुछ पदों के लिए 33 साल भी है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। मंडे टेस्ट में भी धमाकेदार कमाई के साथ पास हो गई भूल भुलैया तीन, कार्तिक आर्यन की टॉप फिल्म बनने को है तैयार। जी हां दोस्तों, बॉलीवुड स्टार कार्तिक आर्यन भूल भुलैया तीन के साथ नई ऊंचाइयों को छूने के लिए तैयार हैं। दोस्तों शानदार ओपनिंग के साथ पहले विकेट में ताबड़तोड़ कमाई करके आ रही भूल भुलैया तीन ने पहले सोमवार का टेस्ट भी बेहतरीन आंकड़ों के साथ पेश कर लिया है, पास कर लिया है। दरअसल दोस्तों दिवाली वाली छुट्टियों के लंबे वीकेंड में तो कार्तिक की फिल्म ने थिएटर्स में बहुत धमाल मचाया, मगर सारी नजरें इस बात पर लगी थी कि पहले सोमवार का सामना ये फिल्म किस तरह करेगी। मगर अब सोमवार की कमाई ने तय कर दिया है कि कार्तिक की फिल्म बड़ी हिट बनने जा रही है। दरअसल दोस्तों कार्तिक की फिल्म ने पहले ही दिन अनुमानों से कहीं बेहतर ओपनिंग करते हुए 36 करोड़ रुपए से ज्यादा का कलेक्शन कर डाला था। इस फिल्म से कार्तिक को अपने करियर की सबसे बड़ी ओपनिंग भी हाथ लगी है। अगले लगातार दो दिनों में दमदार कलेक्शन करते हुए फिल्म ने 100 करोड़ का आंकड़ा भी पार कर डाला। वहीं बात करें सोमवार की, तो सोमवार के दिन भी फिल्म ने शानदार कमाई करते हुए 17 से 18 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है। इस तरह से फिल्म अब तक चार दिनों में कुल मिलाकर 127 करोड़ से ज्यादा रुपए कमा चुकी है। वैसे दोस्तों कमेंट करके बताइए, आप भूल भुलैया तीन को ज्यादा बेहतरीन फिल्म मान रहे हैं या फिर सिंघम रिटर्न्स को ज्यादा बेहतरीन फिल्म मान रहे हैं। तो दोस्तों यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। चलिए अब जान लेते हैं आज का माइंड क्विज क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर जीत सकते हैं आप सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं भारत का नेशनल गेम कौन सा है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए उस खेल का नाम। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चल जाते हैं लकी विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।